वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों ज्योग्राफी की जो हम लोग टॉप फिफ्टी एमसीक्यू की सीरीज़ कर रहे हैं, ये उसका दूसरा लेक्चर है, ठीक है? तो जैसा कि आपको पता होगा, मैं दो सीरीज़ चला रहा हूँ, एक मिक्स पूरी जीएस की फिफ्टी एमसीक्यू की डेली सीरीज़, दूसरी है ये ज्योग्राफी की, ठीक है? तो ये उसका दूसरा वीडियो है, मेरा नाम आशीष तिवारी है, चलिए शुरू करते हैं। कह रहा है अल्प्स पर्वत के संदर्भ में कौन सा कथन सही है ये बताना आपको, ठीक है? निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। अल्प्स माउंटेन पता होगा आपको। It extended only in France, Switzerland and Austria. कह रही है सिर्फ फ्रांस, स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रिया में है, तो गलत है दोस्तों। ये देखिए आपको France, Switzerland, Austria, Slovenia, Germany में भी मिल जाएगा, इटली है ना, एक बार मैप देख लो, सब में काफ़ी कंट्रीज में पाया जाता है। फ्रांस है, स्विट्ज़रलैंड है, ऑस्ट्रिया है, जर्मनी है, इटली है, ठीक है, स्लोवेनिया है, यानी पहला स्टेटमेंट तो गलत हो गया। इसकी सर्वोच्च ऊंची चोटी माउंट ब्लैंक है, highest peak is Mount Blanc, ये ठीक है, ठीक है। माउंट ब्लैंक जो है अल्प्स की सबसे ऊंचा पर्वत है। अल्प्स का सबसे ऊंचा पर्वत कौन है? माउंट ब्लैंक। तो यानी सिर्फ इसकी दूसरी स्टेटमेंट सही होगी, पहली गलत हो जाएगी। चलिए बावन देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। भूकंप में जहां से ऊर्जा निकलती है उसे अवकेंद्र या हाइपोसेंटर कहते हैं। पहली बात, the point where the energy is release called hypocentre, तो बिल्कुल सही, जहां से भूकंप निकलता है उसको हाइपोसेंटर बोलते हैं, जहां से एनर्जी निकलती है, और जहां पे पहले पहुंचती है उसको फोकस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फोकस, केंद्र होता है वो उसका, ठीक है, तो ये ठीक है। अधिकेंद्र उद्गम केंद्र के ठीक ऊपर 90 डिग्री पर होता है। द एपी सेंटर, एपी सेंटर यही जो हो गया, एपी सेंटर फोकस जो है 90 degree just above the origin of centre, बिल्कुल सही है ये, ये भी बिल्कुल सही हो जाएगा, दोनों स्टेटमेंट सही है। Esker landscape is formed, esker भू आकृति कहाँ बनती है, सुना होगा आपने। तो जितने भी ग्लेशियर्स होते हैं ना, हिमनद होते हैं, हिमनद मतलब बाहर बर्फ़ की नदियाँ, हिमनद जो होते हैं वो क्या बनाती हैं? एस्कर लैंडस्केप बनाती हैं, बर्फ़ से जो बनती है एस्कर लैंडस्केप, ठीक है। प्लाया के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। With reference to playa consider the following statement, ठीक है। ये मरुभूमियों में बनने वाले उथली झील, उथली जल झीलें हैं। These are shallow water lakes formed in desert. Playa lakes सुनी होगी आपने, छोटी छोटी लेक्स बनती हैं डेजर्ट में, उसको प्लाया लेक्स बोलते हैं, ठीक है। जो भी मरुस्थल होता है वहाँ पे जो उथली उथली झीलें बनती हैं उसको प्लाया लेक्स बोले जाते हैं। इनमें वर्ष भर जल पाया जाता है, ये कैसे पॉसिबल है आप बताओ? वर्ष भर जल नहीं होता है यहाँ पे, थ्रू आउट द बस मौसमी होता है ये, ठीक है, मौसमी होती है, पूरे साल इसमें पानी नहीं मिलेगा, यानी सिर्फ ऑप्शन वन हो जाएगा सही, ठीक है। चलिए पचपन देखते हैं, फिफ्टी फाइव क्या कह रहे हैं। गोंडवाना चट्टानों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है ये बताना है, ठीक है। दीज आर इग्नियस रॉक, ये आग्नेय शैलें होती हैं।
तो ये हो जाएगा गलत, क्योंकि गोंडवाना रॉक्स जो है इसमें 98% समझिए कोल पाया जाता है। कार्बोनीफेरस होती, कार्बनिक रॉक होती, कार्बोनीफेरस होती है, इग्नियस नहीं, ठीक है। कार्बन मतलब कोल की मात्रा हद से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा कोल पाया जाता है, यानी ये स्टेटमेंट गलत है। ये कोयले के लिए महत्वपूर्ण है, ये तो ठीक है, अभी बताया मैंने आपको, यानी स्टेटमेंट सिर्फ दो सही होगी इसमें, ठीक है। 56 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? Which of the following are correctly match. कौन सा इसमें से सही मैच कर रहा है? नीति पास, लीपू लेक पास, दोनकिया पास। देखिए नीति पास हिमाचल प्रदेश में नहीं है, ये उत्तराखंड में, कहाँ पे? उत्तराखंड में, यानी ये स्टेटमेंट गलत हो गई। लीपू लेक पास उत्तराखंड में ठीक है, दोनकिया पास सिक्किम में ठीक है, यानी दो और तीन बिल्कुल सही है, पहला गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए सत्तावन देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, कौन सा कथन सही है ये बताना है, ठीक। चलिए तो कह रहे हैं पश्चिमी घाट की सर्वोच्च चोटी अनाईमुडी है, the highest peak of Western Ghat is Anamudi, तो ये ठीक हो जाएगा। पुष्पगिरी चोटी कर्नाटक में स्थित है, Pushpagiri is located in in Karnataka, तो ये भी ठीक हो जाएगा। दोनों स्टेटमेंट इसकी बिल्कुल सही हो जाएंगी। अट्ठावन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है ये बताना है। Which of the following pair is correctly matched. New Moore Island, New Moore Island Hooghly नदी पे मिलेगा, हुगली नदी का मुहाना है न्यू मूर आइलैंड, बिल्कुल सही है। न्यू मूर आइलैंड कहाँ है? हुगली नदी का मुहाना है। पंबन द्वीप ये मन्नार की खाड़ी में पाया जाएगा, Pamban island gulf of Mannar, ठीक है। व्हीलर द्वीप ब्राह्मणी नदी का मुहाना या व्हीलर द्वीप ब्राह्मणी रिवर माउथ, ये भी सही है। तीनों स्टेटमेंट इसकी बिल्कुल सही हो जाएंगी, कोई गलत नहीं है। चलिए 59 देखते हैं, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी नदी अपनी सहायक नदी के साथ सुमेलित है ये बताना है। Which of the following correctly match to its tributary. अब नर्मदा की ट्रिब्यूटरी है हिरन, तो बिल्कुल सही है, नर्मदा की ट्रिब्यूटरी है हिरन, याद रखना इंपॉर्टेंट भी है। पूर्णा नदी तापी की ट्रिब्यूटरी है, पूर्णा नदी किसकी है? तापी की ट्रिब्यूटरी, ये भी बिल्कुल सही है। और माल प्रभा दोस्तों ये कावेरी की नहीं है, ये कृष्णा नदी की ट्रिब्यूटरी है। किसकी है? कृष्णा की, बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है कृष्णा नदी की माल प्रभा, यानी सिर्फ पहला दूसरा सही हो जाएगा इसमें। साठ देखते हैं, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है, करेक्ट कौन सा है ये बताना है इसमें आपको। तो सबसे पहले वुलार लेक या वुलार झील, ये विवर्तनिकी निर्मित झील है, यानी मेड बाय टेक्टोनिक एक्टिविटी, सही है ये। लोनार झील ये क्रेटर लेक है या क्रेटर झील है, ये भी सही है। चिल्का लेक ये एक लगून है, चिल्का लगून है, बिल्कुल सही हो जाएगा। लगून क्या होता है पता है ना, जैसे मान लीजिए ये लैंड है, ये समुद्र है, ठीक है, ये नदी जो है यहाँ पे लेक है वो थोड़ी सी नैरो स्ट्रिप लैंड पड़ जाती है, मतलब झील के पास थोड़ी सी बस लैंड है, नहीं तो वो समुद्र से मिल जाती, तो इसीलिए उसको लगून कहते हैं, ठीक है। तो ये तीनों सही है, चिल्का लगून है, लोनार क्रेटर लेक है और वुलार झील आपकी कैसी टेक्टोनिक, ये कश्मीर में है। लोनार लेक आपकी कहाँ पे है? लोनार लेक आपकी हाँ महाराष्ट्र में, लोकटक मणिपुर में। चिल्का लेक उड़ीसा हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन रैंप घाटी का उदाहरण है? Which of the following is an example of ramp valley.
देखिए रैंप वैली बड़ी फेमस है ब्रह्मपुत्रा घाटी की रैंप वैली, जिसके दोनों किनारे ऊपर ही उठे हुए होते हैं ना, रैंप वैली बोलते हैं। ब्रह्मपुत्रा वैली एक रैंप वैली है, याद रखिएगा ब्रह्मपुत्रा वैली। चलिए बासठ देखते हैं। पब्बर नदी चंद्र नाहन ग्लेशियर से निकलती है जो डैश में स्थित है। Pabbar river, Pabbar river originate from Chandra Nahan glaciers which is situated in, कहाँ पे भैया? तो ग्लेशियर्स कहाँ पे मिलेंगे आपको? हिमाचल, उत्तराखंड, सिक्किम या अरुणाचल में। तो ये हिमाचल में है आपका नाहन ग्लेशियर, कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। सिक्सटी थ्री देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। नीलगिरी पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी है, पहली बात। तो देखिए भैया, नीलगिरी पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी डोडा बेटा है। Doddabetta is the highest peak of Anamudi. Doddabetta क्या है? हाईएस्ट पीक है या सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी की, पहली पीक। दूसरी, डोडा बेटा कह रहे हाईएस्ट पीक, ये तो अनामलाई की है नहीं। फिर अनामलाई की जो हाईएस्ट पीक है वो कौन सी है? अनाईमुडी। कौन है? अनाम, अनामलाई की हाईएस्ट पीक अनाईमुडी है और नीलगिरी की हाईएस्ट पीक डोडा बेटा है, ठीक। यानी दो स्टेटमेंट तो ये गलत थे। अनाईमुडी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। अनाईमुडी क्या है? दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। Anamudi is the highest peak और इन साउथ इंडिया, इंपॉर्टेंट है, याद रखना। यानी सिर्फ तीसरा सही है इसका। चौंसठ पे देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, कौन सा कथन सही है। दस डिग्री चैनल अंडमान को निकोबार द्वीप समूह से अलग करता है, तो बिल्कुल सही है। टेन डिग्री चैनल जो है अंडमान और निकोबार के बीच में है, ठीक है। पाक जल डमरू मध्य भारत और मालदीव के बीच है। Palk Strait is between India and Maldives, तो ये गलत है, इंडिया एंड श्रीलंका के बीच में, यानी सिर्फ वन सही है, यानी सिर्फ ए सही होगा इसका, ठीक है, दो गलत हो जाएगा। पैंसठ देखते हैं। नील नदी के बारे में गलत कथन चुनना है, कौन सा कथन गलत है? Choose the incorrect statement about Nile river, ठीक, नाइल रिवर जो कि इजिप्ट वाली है। यह भूमध्य रेखा के उत्तर से निकलती है, it rises north of equator, तो ये गलत है दोस्तों, इक्वेटर के नॉर्थ से नहीं निकलती, इक्वेटर को पास करते हुए जाती है, देखा होगा आपने। ब्लू नाइल और वाइट नाइल जब मिलती हैं तब बनती है नाइल नदी, ठीक है, यानी ये तो गलत हो गया। अतबारा नदी झील नील की सहायक नदियों में से एक है। Atbara river is one of the tributary of Nile, ठीक है ये। Its basin include part of Tanzania, Rwanda, Ethiopia, बिल्कुल सही है। इसका बेसिन कहाँ तक फैला हुआ है? तंजानिया, रवांडा, इथोपिया तक। यह भूमध्य सागर में समाप्त होती है, it empties into Mediterranean Sea, बिल्कुल ठीक है ये, यानी पहला गलत है बस, ठीक है। चलिए छाछठ नंबर देखते हैं। प्रसिद्ध जलप्रपात अथिरापिल्ली जलप्रपात और वजाचल जलप्रपात डैश नदी पर स्थित है। The famous waterfall Athirappilly falls and Vazhachal fall are situated in, तो ये आपको कहाँ मिलेगा? चालाकुड़ी में। कहाँ पे? चालाकुड़ी नदी, चालाकुड़ी नदी, कौन सी नदी? चालाकुड़ी नदी, याद रखिएगा उसको। चलिए सिक्सटी सेवन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत अरब सागर और बंगाल की खाड़ी के जल प्रवाह के बीच जल विभाजक का कार्य करता है? Which of the following mountain make a water divide between Arabian Sea and Bay of Bengal drainage? Amarkantak, Nilgiri, Rajmahal या सतपुड़ा। बहुत आसान है, बता सकते हो आप आराम से अगर थोड़ा बहुत भी ज्योग्राफी पढ़ी हुई तो। दोस्तों अमरकंटक हिल्स जो है ये वाटर डिवाइड करता है। देखिए अमरकंटक से कई नदियाँ निकलती, जैसे नर्मदा है, ये सब इधर जाती, नहीं तो ये इधर चली जाती है ना। तो वाटर डिवाइड करता है बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी के बीच में अमरकंटक, ठीक है।
चलिए अड़सठ नंबर देखते हैं, नदियाँ हैं और उन नदी पे बने जलमार्ग हैं, ठीक है, इसकी मैचिंग करनी है आपको कौन सी होगी। गंगा नदी पे कौन सा जलमार्ग बना है, तो गंगा भैया नंबर एक नदी है तो उस पर नंबर एक ही रहेगा, यानी राष्ट्रीय जलमार्ग एक बना है गंगा नदी पे, पहली बात। ब्रह्मपुत्रा नदी पे, ब्रह्मपुत्रा दूसरे नंबर की है तो ब्रह्मपुत्रा पे राष्ट्रीय जलमार्ग दो मिल जाएगा। गोदावरी और कृष्णा नदी पे, गोदावरी और कृष्णा नदी पे आपको राष्ट्रीय जलमार्ग चार मिल जाएगा। महानदी और महानदी और ब्रह्मा ब्राह्मणी नदी बच गई, महानदी और ब्राह्मणी, इस पे राष्ट्रीय जलमार्ग पाँच हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा इसको, यानी इसके हिसाब से ऑप्शन सी सही हो जाएगा। गंगा नंबर एक, ब्रह्मपुत्र नंबर दो, ठीक है, बाकी <clears throat> Godavari और कृष्णा ये हो गई आपकी चार, महानदी ब्राह्मणी पाँच, ठीक है। किसे छोटा तिब्बत भी कहा जाता है, झारखंड, महाराष्ट्र, गुजरात या लद्दाख में, तो पता होगा आपको। लद्दाख को दोस्तों क्या बोलते हैं, लिटिल तिब्बत भी बोला जाता है। लद्दाख को क्या बोलते हैं, लिटिल तिब्बत। भारत के दक्षिणी पश्चिमी कोनों में से कौन सा राज्य स्थित है? Which state is located on the south west corner of India. अब साउथ वेस्ट पता चला आपको, नॉर्थ साउथ वेस्ट ईस्ट, इस तरफ कौन है? केरल, त्रिपुरा, राजस्थान, वेस्ट बंगाल। बताइए, ये तो एकदम ही लड्डू क्वेश्चन है, तो ऑब्वियसली कौन हो जाएगा, केरल हो जाएगा। कौन हो जाएगा, केरल हो जाएगा, ठीक है, बहुत लड्डू सवाल था। चलिए इकहत्तर देखते हैं। ओणम का त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? केरल, त्रिपुरा, राजस्थान या वेस्ट बंगाल? तो ओणम मनाया जाता है केरल में। ओणम कहाँ मनाते हैं हम लोग? केरल में मनाते हैं। कहाँ मनाते हैं? केरल। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों, बहुत एग्जाम में आपकी ये हेल्प कर सकते हैं, अच्छे से इसको कर लीजिए। विश्व की सबसे गहरी खदान किस देश में स्थित है? In which countries world deepest mine locate? तो ये हीरे की खाने हैं सब, साउथ अफ्रीका में बहुत डीप में है सब। वर्ल्ड की डीपेस्ट माइन आपको दक्षिण अफ्रीका में मिल जाएंगी, साउथ अफ्रीका में मिल जाएंगी। पृथ्वी की त्रिज्या कितनी है? What is the radius of earth? ठीक है, तो अर्थ की रेडियस कितनी है? Seven two four two, six four nine four, five five four zero four या सिक्स थ्री सेवन वन। तो इसकी त्रिज्या है सिक्स थ्री सेवन जीरो, मतलब अर्थ के मेंटल से लेके यहाँ, मतलब क्रस्ट से लेके कोर तक की radius six three seven one kilometre है, ठीक है। चौहत्तर देखते हैं। सहारा के अल अजीजिया क्षेत्र में सर्व सर्वाधिक तापमान सत्तावन पॉइंट सात डिग्री सेल्सियस है, किस वर्ष मापा गया था? In which year the highest temperature fifty seven point seven degree Celsius was measured in Al Azizia region of Sahara. बहुत बढ़िया सवाल है, ये इंपॉर्टेंट है। मतलब टेम्परेचर देख रहे हो अनबियरेबल हो जाए, इतना तो सहन के बर्दाश्त के बाहर हो जाए। तो ये देखा गया था उन्नीस सौ बाईस में। कब देखा गया था? उन्नीस सौ बाईस में देखा गया था, ठीक है। पचहत्तर देखते हैं। जोहार आदिवासी किस राज्य से संबंधित है? Johar tribal belongs to which of the following? तो जे से जोहार, जे से झारखंड, जे से जोहार, जे से झारखंड, ठीक है। केरल में चीना वाला एक प्रकार का एक है डैश। चीना वाला in Kerala is a kind of dash. क्या है भैया चीना वाला? चीना वाला है आपका एक मछली पकड़ने वाला जाल। केरल में चीना वाला क्या है? फिशिंग नेट को बोलते हैं। केरल में चीने वाला क्या है? फिशिंग नेट। क्या है? फिशिंग नेट, याद रखिएगा। चलिए, कृष्णा राजा बांध कर्नाटक की किस नदी पे है? बहुत आसान है दोस्तों, कृष्णा राजा बांध, ये मैंने आपको इंपॉर्टेंट डैम जो बताए थे उसमें आपने करा होगा इसको। तो ये आपको कावेरी नदी पे मिल जाएगा, कृष्णा राजा बांध कर्नाटक में। कहाँ पे? कावेरी नदी पे। कहाँ पे मिल जाएगा? कावेरी नदी पे।
कावेरी नदी पर स्थित मेतूर बाँध किस राज्य में स्थित है? अब मेतूर डैम जो है ये भी मैं आपको बता चुका हूँ, कावेरी नदी पे कहाँ स्थित है ये मेतूर डैम? तो मेतूर डैम आपको मिल जाएगा तमिलनाडु में। कहाँ मिल जाएगा मेतूर डैम? तमिलनाडु। कहाँ? तमिलनाडु, ठीक है। भारत के पूर्वी तट पर डैश स्थित है, dash situated on the east coast of India. तो ईस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया पे क्या मिलेगा आपको? तो ईस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया पे मिल जाएगा आपको उड़ीसा। कौन है? उड़ीसा, ठीक है। ये तो साउथ वेस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया और ये भी आपका वेस्ट हो गया। मिस्र किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? Egypt is famous for producing. मिस्र क्या प्रोड्यूस करने के लिए फेमस है भैया? तो मिस्र प्रसिद्ध है भैया कपास के लिए, कॉटन के लिए, ठीक है, कॉटन के लिए। सीढ़ी नुमा खेत किस फसल के लिए सबसे अच्छा होता है? For which crop the terraced field is best. तो टेरेस फील्ड किसके लिए अच्छी होती है? जहाँ से पानी वानी आराम से निकल जाए, तो ये बेस्ट होती है आपके चावल के लिए। किसके लिए होती है? चावल के लिए, ठीक है, टेरेस्ड फील्ड। बाकी सीढ़ी नुमा खेत चाय वाय के लिए भी अच्छा होता है, पर वो ऑप्शन नहीं है इसमें, ठीक है, तो इसको याद रखना। चलिए, चखेसंग समुदाय के लोग किस राज्य में रहते हैं? The people of Chakhesang community is found in which state. तो चखेसंग समुदाय के लोग आपको प्रायः पाए जाएँगे नागालैंड में, चखेसंग, ठीक है। चखेसंग कम्युनिटी आपको कहाँ मिल जाएगी? नागालैंड में मिलेगी चखेसंग कम्युनिटी, ठीक है। चलिए 83 देखते हैं। विशाल लोएस निक्षेपण किस देश में पाया जाता है? In which country is the extensive loess deposit found. ठीक है, लाओस मतलब ये छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं जिसका डिपोजिशन होता है, ये चीन में होता है, ठीक है। कहाँ पे होता है लाओस डिपॉजिट? लावा नहीं है, ये लाओस हैं जो छोटे छोटे कण होते हैं, ठीक है, डेजर्ट्स टाइप के कह सकते हो, तो लाओस डिपॉजिट करते हैं पत्थर वत्थर के, चाइना में होते हैं। टाना झील निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में स्थित है? लेक ताना, हिंदी में टाना झील, लेक ताना, बहुत आसान है दोस्तों, लेक ताना अफ्रीका में है। कहाँ पे? अफ्रीका में है, पता होगा आपको। चलिए पचासी देखते हैं। साबरमती नदी के बारे में गलत कथन चुनना है, कौन सा कथन गलत है ये बताना है, ठीक है। बहुत सिंपल सवाल। यह राजस्थान की अरावली से निकलती है, बिल्कुल सही है। अब राजस्थान से निकलेगी तो महाराष्ट्र तो बहेगी नहीं, महाराष्ट्र कहाँ से बह जाएगी? राजस्थान से सीधा गुजरात में एंटर करती है, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। हमाओ गुहाई और हाथमाती इस नदी की सहायक नदियाँ हैं, हमाओ गुहाई और हथमाती। गुजरात की राजधानी गांधीनगर इस नदी के किनारे स्थित है। गुजरात की राजधानी गांधीनगर किसके है भैया? साबरमती के नदी के किनारे, ठीक है, तो ठीक है, ये मतलब सिर्फ आपका दूसरा ऑप्शन गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए 86, टेफिलालेट मरु उद्यान का क्षेत्रफल तेरह हजार वर्ग किलोमीटर है, यह किस देश में स्थित है? Tafilalet desert has an area thirteen thousand square kilometre in which country it is located. तो टेफिलालेट डेजर्ट आपको कहाँ मिलेगा भैया बताइए, अगर पढ़ा हो आपने तो ये आपको कहाँ मिलेगा? मोरक्को में मिल जाएगा। टेफिलालेट डेजर्ट कहाँ पे मिलेगा? मोरक्को में। कहाँ पे? मोरक्को में, ठीक है। अधिकांश उल्कापिंड वायुमंडल की डैश परत में स्थित होते हैं। Most meteors burn up in the dash layer of atmosphere. देखिए जितने भी मीटियोर्स हैं वो मीजोस्फेयर में ही जल जाते हैं, मध्यमंडल में ही जल जाते हैं, ठीक है।
एक सेकंड, चलिए एट्टी एट देख लेते हैं। निम्नलिखित राज्यों को उनके स्थापना क्रम में व्यवस्थित करना है। गुजरात गुजरात की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ साठ में महाराष्ट्र से अलग हुआ था। नागालैंड उन्नीस सौ तिरसठ में स्टेट की इसकी डिमांड पूरी हुई थी। हरियाणा उन्नीस सौ छाछठ में राज्य बना था पंजाब से अलग होके, और मेघालय उन्नीस सौ बहत्तर में, ठीक है। तो साठ, तिरसठ, छाछठ, बहत्तर यानी वन टू थ्री फोर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। एट्टी नाइन देख लेते हैं। बद्रीनाथ, मतलब इनमें से गलत बताना है कौन सा गलत है। बद्रीनाथ से अलकनंदा निकलती, ठीक है। हैदराबाद मूसी नहीं, अलकनंदा नदी किनारे बद्रीनाथ है, ठीक है। मूसी नदी के किनारे हैदराबाद है, ये भी सही है। चंबल नदी के किनारे कोटा बसा, ये भी सही है। नासिक नर्मदा नदी के किनारे ये गलत है दोस्तों, ये गोदावरी नदी के किनारे होगा नासिक, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा। चलिए, ज्वार भाटा के लिए जिम्मेदार है। Which of the following is responsible for tide ebb? चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण और सूर्य का गुरुत्वाकर्षण। तो टाइड के लिए दोस्तों दोनों ही जिम्मेदार होता है। नहीं नहीं, एक सेकेंड, हाँ सही है, ग्रेविटी ऑफ मून भी और सन्स की ग्रेविटी बिल्कुल सही है। और डिस्टेंस भी अगर होता पृथ्वी और चाँद की या सूरज की दूरी भी जिम्मेदार होती है, ग्रेविटेशनल फोर्स भी, दोनों सही हो जाएंगे। निम्नलिखित में से किस नदी को असम राज्य में जिया भराली कहा जाता है? जिया ओ बिहार के लाला, जिया भराली किसको बोलते हैं भैया? धनसिरी, कामेंग, लोहित या भोगदोई, बताइए। जिया भराई किसको कहते हैं? तो जिया भराई बोलते हैं कामेंग नदी को। जिया भराली किसको बोलते हैं? कामेंग नदी को। किसको बोलते हैं? कामेंग नदी को, ठीक है, याद रहेगा। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है बानवे में, ये बताना है कौन सा मैच कर रहा है। बरखान, ये क्या है? एक पवन है, बिल्कुल सही है। बरखान क्या है? पवन है। शिरक जो तो दोस्तों ये ग्लेशियर्स होते हैं या हिमानी होते हैं। सिरक क्या होता है? ग्लेशियर या हिमानी। और यारदंग ये नदी है? नहीं, ये गलत है। डेजर्ट डेजर्ट में देखा होगा एक पत्थर बड़े बड़े ऐसे पड़े होते हैं जो हवा से कट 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 के ऐसे शेप बन जाते हैं, ठीक है। तो पत्थर होते हैं वो एक शेप के, यानी सिर्फ वन और टू सही हो जाएगा इसका, ठीक है। तीसरा ऑप्शन गलत हो जाएगा। नाइन्टी थ्री देख लेते हैं, नाइन्टी थ्री क्या कह रहा है। दरवाज़ा गैस क्रेटर निम्नलिखित में से किस मरुस्थल में स्थित है? Darwaza gas crater is situated in which of the following desert? तो दरवाज़ा गैस क्रेटर ये आपको मिल जाएगा काराकुम मरुस्थल में या काराकुम डेजर्ट में। कहाँ पे मिल जाएगा? काराकुम डेजर्ट। कहाँ पे? काराकुम डेजर्ट। और ये है कहाँ काराकुम डेजर्ट? तो ये तुर्कमेनिस्तान में है। कहाँ है? तुर्कमेनिस्तान में, याद रखना तुर्कमेनिस्तान, ठीक है। चलिए चौरानवे देखते हैं। निम्नलिखित में से किन नदियों का संबंध केरल से है? पंबा, परियर और भरतपूजा। पंबा, परियर, भरतपूजा, ये तीनों ही नदियाँ केरल से संबंधित है, केरल में बहती हैं। कौन कौन सी? पंबा, परियर, भरतपूजा। पंबा, परियर, भरतपूजा, ठीक है। देखिए इसमें कह रहा है कौन सा सही सुमेलित ये बताना। मारियाना ट्रेंच अटलांटिक में है, गलत है। मारियाना ट्रेंच आपको पैसिफिक ओशन में मिल जाएगा। सुंडा ट्रेंच इंडियन ओशन में, ये सही है। प्यूर्टो रिको ये आपको कहाँ मिल जाएगा? ये आपको अंटार्कटिक में मिलेगा। और आपका यूरेशियन बेसिन जो है ये आपको कहाँ पे मिल जाएगा? यूरेशियन बेसिन आर्कटिक साइड में मिलेगा आपको, या अटलांटिक ओशन को अलग करता है ऊपर साइड पे, ठीक है। तो यानी सिर्फ दूसरा ऑप्शन सही था इसमें से, बाकी गलत हो जाएंगे। छियानवे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित है ये बताना है, ठीक है, कौन सा सही सुमेलित है।
Hygrophyte equatorial warm humid vegetation, hygrophyte भूमध्य भूमध्य रेखी उष्ण आर्द्रता वाली वनस्पति, बिल्कुल सही है ये, बिल्कुल सही हो जाएगा। तीस, दूसरा दूसरा कह रहा है लीथोफाइट कड़ी चट्टानों में उगने वाले, ठीक है, लिथोफाइट लिथोस्फेयर में जो उगते हैं, ठीक है। Xerophytes vegetation of temperate zone, ये गलत हो जाएगा आपका, क्योंकि जितने जायरोफाइट देखे होंगे ना ये सब कैक्टस वैक्टस ये सब मरुस्थल जो होते हैं डेजर्ट्स एरिया वहाँ पे होते हैं, ठीक है, तो शीतोष्ण में नहीं होते हैं ये, तो यानी पहला और दूसरा आपका सर सही होगा, बाकी गलत हो जाएगा तीसरा। पृथ्वी की सात बड़ी प्लेटों में शामिल कौन सी ये बताना है, जो सेवन टेक्टोनिक प्लेट थी ना उनमें से कौन कौन सी आती है, Antarctic, Pacific plate, Arabian plate, बताइए जो टेक्टोनिक थ्योरी है ये। तो देखिए एक तो अंटार्कटिक प्लेट, दूसरी आपकी हो जाएगी प्रशांत प्लेट या Pacific plate, Arabian plate small plate में आती थी, ठीक है, अंटार्कटिक प्लेट और पैसिफिक प्लेट, यानी ऑप्शन वन और टू बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। अट्ठानवे देख लें, ज्वालामुखी उद्गार से निकलने वाले पदार्थों में शामिल है। Substance emanating from volcanic eruption include lapilli, pumice, pyroclast, lava या राख। ये बताना वॉल्केनिक इरप्शन से क्या क्या निकलता है, ठीक है, बताइए। तो देखिए वॉल्केनिक इरप्शन से लपीली भी निकलेगा, प्यूमिस भी निकलेगा, पायरोक्लास्ट भी निकलेगा, लावा भी निकलेगा और ऐश भी निकलेगा। ये सभी निकलता है वॉल्केनिक एक्टिविटीज़ से, ठीक है, सभी निकलता है वॉल्केनिक एक्टिविटीज़। एरीट भू आकृति किसके द्वारा बनती है? एरीट लैंडफॉर्म फॉर्म्ड बाय, तो एरीट लैंडफॉर्म दोस्तों किसके द्वारा बनती है? ये बनती है दोस्तों ग्लेशियर्स के द्वारा। एरीट है, आइराइट्स है, है ना, ये सब ग्लेशियर्स बनाते हैं। चलिए सौ देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य से कर्क रेखा नहीं गुजरती है? Which of the following state does not lie Tropic of Cancer? यार ये तो एकदम लड्डू क्वेश्चन है, आपको पता होगा, एकदम आसान है। बिहार से बहती, बिहार से क्या ट्रॉपिक कैंसर निकलती है? नहीं निकलती है। मणिपुर से नहीं निकलती है। मेघालय से नहीं निकलती, वेस्ट बंगाल से निकलती है। यानी एक दो तीन हो जाएगा इस आंसर, क्योंकि भैया बिहार, मणिपुर, मेघालय यहाँ से कर्क रेखा पास नहीं होती, सिर्फ पश्चिम बंगाल से पास होती है, ठीक है। तो ये थे ज्योग्राफी के पचास एमसीक्यू। कल की सीरीज़ में आपको मिलेंगे मिसलेनियस के पचास और ऐसे ही ज्योग्राफी का फिर ऑल्टरनेट में मिल जाएगा। तो दोस्तों सीरीज़ पसंद आ रही हो, कंटिन्यू चाहते हो तो लाइक ज़रूर करना।